आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel the magic recipe and blogs में। आज मैं आपके साथ आलू की कचौड़ी की रेसिपी शेयर करने वाली हूं, जो कि बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी बनने वाली है और बहुत ही अच्छे से फूली फूली और बहुत देर तक इसी तरीके से क्रिस्पी बनी रहेगी। तो आज मैं सारी Tips आपके साथ शेयर करूंगी। तो यदि आपको मेरी Video pasand आती है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। देखिए मेरी कचौड़ी बहुत ही क्रिस्पी बनी थी, तो आइए बनाना शुरू करते हैं। तो कचौड़ी बनाने के लिए मैंने लिया है गेहूं का आटा। तो गेहूं के आटे से इतनी अच्छी सी कचौड़ी मैंने बनाई है, तो आप भी देखिए किस तरीके से बनाई है। तो यहाँ एक चम्मच मैंने अजवाइन लिया है और इसमें डाल दिया है, और एक छोटा चम्मच नमक लिया है, नमक को भी डाल के इसे मिला लिया है। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ ऑयल। तो देखिए ऑयल मैंने लिया है 4 चम्मच, क्योंकि ऑयल थोड़ा सा ज्यादा लगेगा, कचौड़ी बना रहे हैं और जब हम अच्छे से ऑयल डालेंगे तभी हमारी कचौड़ी अच्छी सी क्रिस्पी बनी रहेगी देर तक, नहीं तो सॉफ्ट हो जाएगी। तो पहली Tips ये है कि ऑयल अच्छे से डालना है और 2 कप में कम से कम 4 बड़ा चम्मच ऑयल तो लगेगा ही। और 2 कप मैंने आटा लिया था यहाँ, तो आटा मेरा अच्छे से बंध रहा है। तो अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा आटा पानी डाल के और आटा लगाएंगे। तो पानी डालते जाएंगे, आटा को मिलाते जाएंगे। यहाँ इस बात का भी ध्यान रखना है कि आटा गीला नहीं होना चाहिए, आटा हमें सख्त लगाना है कचौड़ी के लिए। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के ही आटा अच्छे से मल के गूंथ लेंगे और जितने अच्छे से हम आटा मलेंगे कचौड़ी हमारी बढ़िया बनेगी। तो यहाँ कम से कम तो 6-7 मिनट के लिए अच्छे से मल के आटा लगाएंगे। और जो बचा हुआ घी 1 चम्मच के करीब मैंने अभी घी उस कटोरी में बचा लिया था, तो उसको भी इसमें डाल देंगे। और देखिए घी के साथ मैंने आटे को अच्छे से मल के बिल्कुल सॉफ्ट कर लिया है। आटा हमारा लग के रेडी हो चुका है और सख्ती मैंने लगाया है। तो अब इसे 10 मिनट के लिए ढककर रख देंगे और तब तक फिलिंग्स तैयार कर लेंगे। तो यहाँ मैंने आलू लिया है, आलू मैंने आधा केजी लिया था। तो देखिए यहाँ इसको उबाल के छील लिया है और अब इसे मैश कर लेंगे। तो बहुत ज्यादा भरते की तरह हमें मैश नहीं करना है, बस थोड़ा सा हल्का हल्का सा छोटा छोटा टुकड़ा रहेगा तो कचौड़ी में इसका अच्छा सा स्वाद आएगा। तो उस तरीके से ही मैंने इसे मैश किया है।
तो यहाँ मैंने सारे आलू को मैश कर लिया है और आप देख सकते हैं इसी तरीके से कचौड़ी के लिए आलू मैश करना है। और अब पैन में मैंने लिया है एक बड़ा चम्मच तेल। तो यहाँ मैंने सरसों का तेल लिया है और अब इसमें डाल देंगे दरदरा किया हुआ धनिया है और सौंफ है, इसको भी मैंने दरदरा कर लिया है। तो सौंफ और धनिया से कचौड़ी में बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है, तो इसको स्किप ना करें, जरूर ही डाल ले। और अब इसमें डाल देंगे करी पत्ते। तो थोड़े से करी पत्ते मैंने डाले हैं और 2-3 हरी मिर्च है जिसको बारीक काट के ले लिया है। और अब इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। तो यदि आप सफर भर के लिए बना रहे हैं, जैसे कहीं बाहर ले जाना है, 1-2 दिन के लिए रखना है, तो इसमें लहसुन ना डालें। तो अदरक लहसुन को मैंने अच्छे से भून लिया है। तो अब इसमें कुछ मसाले डाल लेते हैं। तो यहाँ मैंने सबसे पहले लिया है नमक, लाल मिर्च पाउडर है और आमचूर पाउडर है। एक एक छोटा चम्मच में सारी चीजें डाल रही हूँ। हल्दी पाउडर है और गरम मसाला है। तो मसालों को अच्छे से भून लेंगे। तो मसाले मेरे अच्छे से भून चुके हैं। तो अब इसमें हम मैश किया हुआ आलू डाल देंगे और आलू डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और थोड़ी देर तक इसे चलाते हुए इसी तरीके से भून लेंगे ताकि मसाला अच्छे से भून जाए आलू के साथ। तो मैंने यहाँ बहुत ही अच्छे से सारी चीज़ों को मिला लिया है और मसाला हमारा रेडी हो चुका है। तो इसमें अभी एक चीज़ और डालना है, तो वो है नींबू। तो नींबू का रस इसमें डालेंगे, आधे नींबू का रस इसमें डाल देंगे। तो इसमें बहुत ही अच्छा सा टेंगी फ्लेवर आ जाएगा, एकदम खट्टा खट्टा लगने लगता है, बहुत ही टेस्टी लगता है नींबू डालने से। आप भी जरूर ट्राई कीजिएगा। तो मसाला रेडी हो चुका है, इसे ठंडा कर लेते हैं। और यहाँ आटा भी सेट हो चुका है, तो इससे छोटी छोटी गोलियां तोड़ के रख लेते हैं। एक साथ कुछ गोलियां बना लेंगे, उसके बाद इसको हम भरेंगे। तो यहाँ मैंने कुछ गोलियां बनाकर रेडी कर ली है। तो अब इसे भर लेते हैं। तो इस तरीके से हाथों से इसे हम फैलाएंगे। आप चाहे तो बेलन की मदद से भी फैला सकते हैं। और इसको एकदम पतला कर लेंगे, मोटा नहीं रखेंगे। यदि मोटा रखते हैं तो कचौड़ी अच्छी नहीं बनेगी।
और अब एक चम्मच फिलिंग लेके आलू वाली और इसमें हल्का सा हाथों से दबाते हुए इसके मुंह को बंद कर देंगे। तो ये देखिए बहुत ही आसानी से इस तरीके से घुमा घुमा के हम इसे बंद कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने इसे बंद कर दिया है। और अब क्या करना है कि इसे बीच से ऐसे दबा देना है। इससे ना कचौड़ी हमारी बहुत ही अच्छे से फूलती है। और इसको फैला देंगे तो इसी तरीके से सारी कचौड़ी भरकर रेडी कर लेंगे। तो यहाँ मैंने रेडी कर लिया है और तेल भी गर्म हो चुका है। तेल को मैंने बहुत ज्यादा गर्म नहीं किया है, तो इस बात का भी ध्यान रखना है कि ज्यादा तेल गर्म नहीं होना चाहिए। और डालकर थोड़ी देर तक इसे इसी तरीके से पकने देंगे। और जब 1 मिनट 2 मिनट हो जाए उसके बाद इसकी आंच को हम थोड़ा सा तेज करेंगे ताकि कचौड़ी हमारी अच्छे से फूल सके। तो देखिए अभी मैंने आंच तेज कर दी है और कचौड़ियाँ हमारी फूलने लगी हैं, कितने अच्छे से फूल चुकी है। तो इसी तरीके से यदि आप पहले कम आंच और बाद में तेज आंच करते हैं तो कचौड़ी बहुत ही अच्छे से पक भी जाती है और अच्छा सा फूल भी जाती है। तो यहाँ मेरी कचौड़ी तलकर रेडी हो चुकी है, इसमें अच्छा सा कलर आ गया है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ मैंने इसे केचप के साथ सर्व किया है और कचौड़ी बहुत ही टेस्टी बनी है, बिल्कुल फूली फूली। तो कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी कमेंट करके जरूर बताइएगा। और Video pasand आई हो तो प्लीज लाइक करना मत भूलिएगा, लाइक कर दीजिएगा। तो देख रहे हैं ना कितनी क्रिस्पी सी अंदर तक क्रिस्प बना हुआ है और स्वाद तो इसका गजब बेस्ट हुआ था, आपको मैं बता नहीं सकती। जब आप बनाएंगे और ट्राई करेंगे तभी आपको पता। मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.